दोस्तों, उत्तर प्रदेश में अयोध्या के हनुमानगढ़ी के महंत संत राजू दास ने Akhilesh Yadav को लेकर एक बेहद ही आपत्तिजनक और विवादित टिप्पणी करने का काम किया है, जिसका जवाब देते हुए समाजवादी पार्टी के अयोध्या के नेता और विधायक Pawan Pandey ने महंत संत राजू दास की पोल खोल के रख दी है और ऐसी बात इस महंत राजू दास के बारे में कही है जिसको सुनने के बाद आपको यकीन हो जाएगा कि ये भगवाधारी जो है तथाकथित अपने आप को संत बोलते हैं, ये एक बलात्कारी से ज्यादा और कुछ भी नहीं है। और भगवा पहनकर ये हमारे हिंदू समाज को, सनातनियों को मूर्ख बनाने का काम करते हैं। पहले मैं आपको पूरी पृष्ठभूमि समझाने की कोशिश करता हूं। दरअसल कुछ दिनों पहले उत्तर प्रदेश के अंदर समाजवादी पार्टी के नेता स्वामी प्रसाद मौर्य के ऊपर किसी ने जूता फेंकने का काम किया। बस इसी मुद्दे के ऊपर रिएक्शन देते हुए हनुमानगढ़ी के तथाकथित संत, मैं इसको तथाकथित संत ही कहूंगा क्योंकि मेरी नजर में इसकी औकात एक बलात्कारी से ज्यादा कुछ भी नहीं है। इसने सबसे पहले स्वामी प्रसाद मौर्य के ऊपर जिसने जूता फेंका उसकी जमकर तारीफ की और उसे इनाम देने की बात कही, सम्मानित करने की बात कही। इतना तक तो ठीक था, लेकिन इसने इसके बाद Akhilesh Yadav को कहा कि अभी तो स्वामी प्रसाद मौर्य के ऊपर जूता फेंका गया है, लेकिन आने वाले भविष्य में Akhilesh Yadav जूते से पीटे जाएंगे।
स्वामी प्रसाद मौर्य जी का जूता से किसी ने स्वागत किया है, उनको साधुवाद है। मैं निवेदन करता हूं, एक तरफ समाजवादी पार्टी के शीर्ष नेता ये कहते हैं कि हम सभी धर्म, सभी संप्रदाय, सभी मत मतांतर को मानते हैं, हम किसी का अपमान नहीं करते, लेकिन उनके पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, रोज रोज सनातन को टारगेट करते हैं, सनातन धर्म संस्कृति को गाली देते हैं। एक तरफ तो लोहिया जी रामायण मेला की शुरुआत करते हैं, दूसरी तरफ उन्हीं के पार्टी के नेता जिस प्रकार से ये कहते हैं कि रामचरित मानस पर बैन लगना चाहिए, प्रतिबंध लगना चाहिए, जलाना चाहिए, हिंदू देवी देवताओं को गाली देना, सनातन को गाली देना, तो सनातनी कब तक बर्दाश्त करेगा? अभी तो स्वामी प्रसाद मौर्य जी के ऊपर जूता चल रहा है, आने वाले दिनों में Akhilesh Yadav जी भी जूते से पीटे जाएंगे।
ये बयान एक संत ने, तथाकथित संत ने, जो हनुमानगढ़ी का संत है, इसने एक राजनेता समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष Akhilesh Yadav के लिए कहा है। सबसे पहली बात तो यह है कि ये किसी संत की भाषा हो ही नहीं सकती है। जिस व्यक्ति ने भगवा धारण किया हो, जिसने अपने माथे के ऊपर त्रिपुंड लगा रखा हो, जो अपने आप को एक बाबा कहता हो, संत कहता हो, महात्मा कहता हो, व्यक्ति के मुंह से इस तरह के शब्द शोभा नहीं देते हैं। लेकिन क्या कीजिएगा, अभी कलयुग चल रहा है और कलयुग में ऐसे ही बाबाओं की भरमार है। चाहे आप राम रहीम की बात कर लें, चाहे आप आसाराम की बात कर लें, चाहे ऐसे तमाम बाबाओं की एक लंबी लिस्ट है जो सनातन के नाम पर, जो भगवा वस्त्र धारण करने के नाम पर भक्तों की माँ बहन बेटियों के साथ बलात्कार करने का काम करते हैं। और अब इस महंत संत राजू दास की समाजवादी पार्टी का अयोध्या के विधायक Pawan Pandey ने पोल खोल कर रख दी है। Pawan Pandey ने बताया है कि ये जो महंत संत राजू दास है, ये एक बेहद ही नीच प्रवृत्ति का व्यक्ति है और एक ऐसी बीमारी से ग्रसित है जिसको सुनने के बाद आपको इसके ऊपर थूकने का मन करेगा। सबसे पहले आप सुनिए कि Pawan Pandey क्या कहते हैं।
अयोध्या हनुमानगढ़ी के परम पूज्य महात्मा संत रामदास जी के खानसामा, उनके सेवादार राजू दास जी ने एक अमर्यादित टिप्पणी की है हमारे समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी पर, गलत बयानबाजी की है। राजू दास जी, मैं आपसे कहना चाहता हूं, केवल भगवा पहन लेने से आप संत नहीं हो सकते, आप महात्मा नहीं हो सकते। संत महात्मा बनने के लिए आपका आचरण अच्छा होना चाहिए। लेकिन आपकी जो रिपोर्ट आई है, जब अभी आप खून देने गए थे, तो मैं वीडियो जारी करके कर रहा हूं, जो लोग मेरी वीडियो को देखें और सुने वो पता करें कि महात्मा जी सिफिलिस एक्टिव पाए गए हैं। पता करिए कि सिफिलिस एक्टिव क्या बीमारी है, वो बीमारी से ग्रसित है, वो संक्रमण राजू दास जी के अंदर पाया गया है, जिसके साक्ष्य जिला अस्पताल में मौजूद है। और जिसका आचरण इस तरीके का हो, वो इस तरह की टिप्पणी करे, अमर्यादित टिप्पणी करे, ये शोभा नहीं देता। राजू दास जी, आप नहीं, आप जैसे सैकड़ों लाखों लोग Akhilesh Yadav जी की तरफ उंगली उठाने की हैसियत में नहीं है। कृपया अपनी हद, अपनी हैसियत में रहकर बयान दिया करिए।
तो सुना दोस्तों आप लोगों ने, समाजवादी पार्टी के नेता Pawan Pandey ने इस तथाकथित महंत संत राजू दास के बारे में क्या कुछ कहा। उन्होंने संत राजू दास की पोल खोलते हुए इनके बारे में बताया कि एक बीमारी से पीड़ित हैं। जब मैंने इस बीमारी को गूगल के ऊपर सर्च किया तो मुझे मालूम चला कि यह संक्रमण उस व्यक्ति को होता है जो व्यक्ति किसी ऐसे व्यक्ति के साथ शारीरिक संबंध बनाता है जो पहले से ही संक्रमित हो। इसका मतलब जो ये तथाकथित संत राजू दास है, जो ये अपने आप को सन्यासी कहता है, इसने किसी के साथ संबंध स्थापित किया है। जाहिर सी बात है, इसके पास कौन जाते हैं? इसके पास हमारे हिंदू समाज के लोग ही जाते हैं। उसमें से भी वो लोग जाते हैं जो भक्त होते हैं। इसका मतलब इस तथाकथित संत राजू दास ने जो भक्तों की माएँ होंगी या उनकी बहनें होंगी, उन्हीं के साथ इसने शारीरिक संबंध स्थापित किए होंगे। और हो सकता है किसी भक्त की माँ बहन पहले से ही इस संक्रमण से संक्रमित होगी, जिसके वजह से इस बाबा, इस संत, तथाकथित संत को भी यह संक्रमण फैल चुका है। इसका मतलब दोस्तों साफ है कि ये लोग किसी भी प्रकार के बाबा नहीं हैं, बल्कि भगवा की आड़ में हिंदुओं को, सनातनियों को मूर्ख बनाने का काम करते हैं। इन लोगों का आचरण किसी भी प्रकार से किसी संत से मैच नहीं करता है। ये लोग अपने आप को सन्यासी बोलते हैं और भक्तों की माँ बहन के साथ बलात्कार करने का काम करते हैं। वो दिन अब दूर नहीं जब ये तथाकथित संत महंत राजू दास जेल की सलाखों के पीछे आप लोगों को मिलेगा और इसके ऊपर भी किसी भक्तों की मां बहन का बलात्कार का आरोप लगेगा। आज की डेट में ऐसे बाबाओं के वजह से लोगों का भगवा के ऊपर से विश्वास उठ गया है। लोग इन बाबाओं को पसंद नहीं करते हैं, लोग इन बाबाओं के पास जाना नहीं चाहते हैं और ये बाबा भगवा धारण करके अपने आप को कोई जगत गुरु बोलता है, तो कोई संत बोलता है, तो कोई महात्मा बोलता है, तो कोई पता नहीं क्या क्या बोलता है। मैं अपने समाज के लोगों से साफ तौर पे कहूंगा कि ऐसे बाबाओं का आप लोग बहिष्कार करें और ऐसे बाबाओं के पास आप लोगों को जाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। बल्कि अगर ऐसा कोई बाबा भगवा धारण करके आपके घर के ऊपर आता है तो उसकी जमकर आप लोग जूते और माला से कुटाई करने का काम कीजिए, क्योंकि ये लोग धर्म का नहीं, ये लोग अधर्म का काम कर रहे हैं। आप सभी लोग क्या सोचते हैं कमेंट करके अपनी राय दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, यहाँ पर मेरी आईडी आप सभी लोगों को मिल जाएगी, वहां पर जाकर भी मुझे फॉलो कर लीजिए और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। और जो बेल आइकन होता है ना, उसको भी प्रेस कर दें, उसमें ऑल का नोटिफिकेशन आएगा, उसको भी दबा दें। धन्यवाद, जय हिंद।